Hello students, Drishya Success Academy online classes में एक बार पुनः आपका स्वागत है। मैं विशाल सर एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। इंडियन राइटिंग इन इंग्लिश की सीरीज़ में आज मैं आपके लिए एक लेखक लेकर आया हूं, T.P.KAILASAM. आप में से कुछ ही लोग ऐसे होंगे, कुछ ही बंदे ऐसे होंगे जिन्होंने इनका नाम सुना है, लेकिन कई बार T.P.KAILASAM से कनेक्टेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इसके लिए मैं इनके लिए शॉर्ट वीडियो आपका ले, आपके लिए लेकर आया हूं इनका, जिसमें कि हम लोग इनके वर्क्स की बात करेंगे और एक दो इनके महत्वपूर्ण पॉइंट की बात करेंगे। तो डायरेक्ट वीडियो स्टार्ट करते हैं। 1884 में इनका जन्म होता है और 1946 में इनकी डेथ होती है। अठारह सौ चौरासी में जन्म और 1946 में इनकी डेथ। नोट देखिए मैंने लिखा है, थंजावर परमेशिवा अय्यर कैलासम। T.P.KAILASAM की अगर पूरी नाम की हम बात करें तो Thanjavur Paramasiva Iyer Kailasam was a playwright and a prominent writer of Kannada literature. T.P.KAILASAM जी एक प्ले राइट थे, साथ ही साथ कन्नड़ साहित्य के एक प्रोमिनेंट प्रोमिनेंट राइटर भी थे। ही इज कॉल्ड, अब ये पॉइंट आप लोग विशेष ध्यान से रखिए, he is called the father of humorous plays. अगर T.P.KAILASAM जी की बात करें तो इंडियन राइटिंग इन इंग्लिश में T.P.KAILASAM जी को फादर ऑफ ह्यूमरस प्लेस कहा जाता है। ठीक, क्वेश्चन ये पूछा जाता है who is called the father of humorous plays, आपका आंसर है T.P.KAILASAM. तो विशेष ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, who is called the father of humorous plays, the answer is T.P.KAILASAM. चलिए अब हम लोगों की, की इनकी मेजर वर्क्स की बात करेंगे। तो मेजर वर्क्स में सबसे पहले पोएम्स की बात करते हैं इनके द्वारा लिखी गई। तो देखिए पहली पोएम द ड्रामेटिस्ट। ड्रामेटिस्ट का नाम आते ही हम लोग बात सोचते हैं ये ड्रामा या ड्रामेटिस्ट, ठीक, लेकिन ये पोएम है इनकी द ड्रामेटिस्ट। दूसरा पोएम ट्रुथ नेक्ड, तीसरी पोएम मदर लव, चौथी पोएम ए मोनोलोग, पांचवी पोएम द स्मिलिन सेवन। फिर से सुन लीजिए, पहली पोएम द ड्रामेटिस्ट, दूसरी पोएम ट्रुथ नेक्ड, तीसरी पोएम मदर लव, चौथी पोएम ए मोनोलोग, पांचवी पोएम द स्मिलिन सेवन। चलिए आगे बढ़ते हैं, इनकी और पोएम के बारे में बात कर लेते हैं। नेक्स्ट पोएम कैकई, ठीक, नेक्स्ट पोएम कैकई, फिर उसके बाद द्रोण, फिर उसके बाद सुभद्रा, उसके बाद एक्सटर्नल केन और उसके बाद द लेक। तो देखिए सिक्स नंबर पर पोएम कैकई, उसके बाद द्रोण, फिर सुभद्रा, उसके बाद इटरनल केन, उसके बाद द लेक. अब देखिए कैकई रामायण के पात्र हैं, हम जानते हैं। द्रोण महाभारत के गुरु हैं, सुभद्रा महाभारत की पात्र है, इटरनल केन, द लेक ये इनकी अन्य पोएम। उसके बाद देखिए next poem the sixth columnist, 1943 में ये पोएम आई थी इनकी, द सिक्स्थ कॉलमनिस्ट, जो कि काफ़ी फेमस हुई थी। उसके बाद द रेसिपी, फिर द आर्टिस्ट और उसके बाद Krishna. The sixth columnist, the recipe, the artist और कृष्णा, कुल मिलाकर 14 पोएम्स जो हैं T.P.KAILASAM जी की वो फेमस हैं। तो इन 14 पोएम्स के नाम मैंने आपके लिए लिखे हैं। अब इनके प्लेस की बात कर लेते हैं साहब। इनको फादर ऑफ ह्यूमरस प्लेस कहा जाता है। तो इनके चार प्लेस बहुत महत्वपूर्ण हैं। थोड़ा सा क्रम गड़बड़ हो गया है पब्लिकेशन के हिसाब से। तो देखिए पहला मैंने लिख दिया है द पर्पस। द पर्पस इनका प्ले जो है वो आया 1944 में। द पर्पस कब आया? 1944। उसके बाद दूसरे नंबर पर मैंने लिखा है फुलफिलमेंट, ये आ गया था 1933 में। इनका प्ले फुलफिलमेंट 1933। द वर्डन, ये प्ले भी इनका 1933 में आया। तो 1933 में इनके दो प्लेज आए, फुलफिलमेंट और द वर्डन। उसके बाद तीसरे नंबर पर आया था द पर्पस, जो कि 1944 में आया। और चौथे नंबर पर आया द ब्राह्मण्स कर्ज 1946। क्या? द ब्राह्मण्स कर्ज 1946। तो फिर समझ लीजिए, पहला प्ले इनका फुलफिलमेंट आया जो कि 1933 में आया। दूसरा प्ले इनका द वर्डन आया, वो भी 1933 में आया। तीसरा प्ले इनका द पर्पस आया 1944 में आया। और चौथा प्ले द ब्राह्मण्स कर्ज जो कि 1946 में आया। अगर डेट्स के हिसाब से पूछा जाए तो इनका क्रम जो मैंने अभी बोला, fulfilment, the burden, the purpose और द ब्राह्मण्स कर्स। वैसे चार प्लेस तो सीधे सीधे आप नाम याद कर लीजिए, the purpose, fulfilment, the burden और द ब्राह्मण्स कर्ज। तो ये है हमारे, अ, T.P.KAILASAM जी और इनका वर्क जो है वो मैंने आपको बताया। तो शॉर्ट वीडियोस हैं ये, आपके बहुत काम आने वाले हैं। थोड़ा सा समय निकालिए, एक बार इनको ध्यान से सुन लीजिए, सुनिया, सुन लीजिए करिए, तो इसी से ही आपको काफ़ी बेनिफिट एग्ज़ाम में मिल जाएगा। ठीक, हम जानते हैं टीजीटी पीजीटी की परीक्षाएं होने वाली हैं, सुपर टेट जूनियर की परीक्षा होने वाली है, दिल्ली से भी वैकेंसी आ गई हैं, नवोदय विद्यालय की भी वैकेंसी आने वाली हैं, तो ढेर सारी वैकेंसी लगी हुई हैं। तो बस थोड़ा सा आप समय निकालिए, थोड़ा सा पढ़िए। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर अवश्य करें। और यदि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel. Thanks for watching. Stay home, stay safe, good night.